Hello viewers, welcome to my channel Angel GABRIEL TAROTS and this video I have made for all my lovely souls. आप देख सकते हैं आपके सामने तीन Bracelet हैं। कैप्शन में आपने पढ़ लिया होगा कि APKI MARRIAGE LIFE kaisi होगी 2023 में, आपके इस जनवरी मंथ में एट present क्या सिचुएशन है, आपके अपने शादीशुदा ज़िंदगी में क्या चल रहा है और आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो उस केस में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये इसमें मैं एडवाइसेस Angels के थ्रू आपके देखूंगी और जो भी मैसेजेस आएंगे डिवाइन एनर्जी से वो मैं आपको कन्वे करूंगी इस आपकी जो भी एनर्जी है उसको कैच करके। और <clears throat> तो let's start. आपके यहाँ पे सामने तीन Bracelet हैं, ठीक है। ये पायराइट है, garnet and this is green jade. इन तीनों में से आपको अपने लिए Bracelet चूज़ कर लीजिए। This is bracelet 1, 2 and 3, right. और अपनी आंखें बंद करके क्लोज़ कर लीजिए, जो आपको ठीक लगता हो कि हाँ मुझे यहाँ से मैसेज मिलेगा, इस Bracelet से मुझे मैसेज मिलेगा कि आ, मेरी life कैसी है, मेरी मेरी marriage life कैसी है, ख़ासतौर से अब मुझे एट present क्या करना चाहिए, एज एट present APKI MARRIAGE में क्या चल रहा है और आपको कई बार समझ में नहीं आ रहा है कि क्या मैं करूँ, ऐसा मैं क्या करूँ कि या क्या मुझसे गलती हो रही है जो मुझे मालूम नहीं चल पा रही है, कौन सी ऐसी दिक्कत आ रही है रिलेशनशिप में, अगर दिक्कत आ रही है तो कहाँ पे चीज़ जो है वो ब्लॉकेज हो रहा है, तो वो चीज़ के लिए Angels जो भी एडवाइस करेंगे, जो भी यूनिवर्स मैसेज करेगी, वो आप वैसा करिएगा, ठीक है। तो मैं फिर यहाँ पे स्टार्ट कर रही हूँ Bracelet 1 पायरेट जो है, ठीक है, और दोनों को मैं साइड किए दे रही हूँ। और आप लोग के लिए let's see Angels की तरफ से क्या मैसेज है और जिन्होंने Bracelet नंबर 1 को चूज़ किया है। पहले मैं देखूंगी APKI MARRIAGE LIFE में क्या चल रहा है, किस तरह के मैसेजेस हैं एट present. जिन लोगों ने Bracelet 1 को चूज़ किया है प्लीज़ मुझे बताएं कि इनकी marriage life कैसी है। APKI MARRIAGE LIFE में जहाँ तक मुझे दिख रहा है कि <clears throat> स्पिरिचुअल होने की बहुत ज़रूरत है। आपको स्पिरिचुअलिटी का मैसेज आ रहा है यहाँ पे, और थोड़ा सा अपने रिलेशनशिप को खुल के जिए, थोड़ा सा बंदिशें लगाना, थोड़ा सा जैसे रिलेशनशिप में थोड़ा स्टॉप करिए, थोड़ा सा रोकिए अपने आप को कि बहुत ज़्यादा मर्यादा में रहना, ये उधर नहीं जाना उधर नहीं जाना, ये सब चीज़ें हो रही हैं। और APKI MARRIAGE LIFE में अभी एट present की अगर मैं बात करूं तो जो भी पुराने इश्यूज चल रहे होंगे आपके life में वो कहीं ना कहीं जो है जल्दी ख़त्म भी हो जाएंगे। कुछ पुराने कुछ इशू रहे हैं आपके marriage life में और लेकिन आप कंफ्यूज हैं थोड़े से कि पता नहीं ख़त्म होंगे वो इश्यूज़, प्रॉब्लम्स ख़त्म होंगी कि नहीं होंगी। जबकि यूनिवर्स ये कह रही है कि यही समय है आपके न्यू बिगनिंग का भी। इसे फर्स्ट कार्ड ही न्यू बिगनिंग का आया था, तो that means कि यहाँ पे आपको चीज़ें अपने life में बिगिन करने की ज़रूरत है। लेकिन क्या है ना कि रुकावटें बहुत आ रही हैं, रिश्ता नए तरीके से, फ्रेश तरीके से शुरू नहीं हो पा रहा है। प्रॉब्लम यहाँ हो रही है और आप बहुत इमोशनल हैं अपने रिश्ते को लेके। इमोशनल इसलिए हैं क्योंकि आपको कहीं ना कहीं इंसल्ट बहुत झेलनी पड़ रही है। बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि लोग जो है ना आपकी, मतलब आप बहुत वेल क्वालिफाइड हैं, आप एक अच्छे इंसान हैं, नो डाउट आपकी इंटेलिजेंस काफ़ी अच्छी दिख रही है, लेकिन दिक्कत ये है कि लोग आपको समझ नहीं रहे हैं। आप बहुत ही जॉली नेचर के हैं, जल्दी आपके फ्रेंड्स सर्कल में यहाँ दिखा दिखता है कि आप अपनी बातें कह देते हैं और जो थर्ड टू थर्ड पर्सन है वो उसका फ़ायदा उठाता है। तो आपके जॉली नेचर का भी यहाँ पे मैसेज आ रहा है, तो इस चीज़ से थोड़ा सा सावधान रहिए। नेक्स्ट मैं देख लेती हूँ कि और क्या मैसेजेस हैं marriage life में एट present. स्पिरिचुअल होने की ज़रूरत है आप लोग को। आप लोग चैंटिंग करिए, कुछ स्पिरिचुअल ऐसा कुछ करिए कि जिससे आपका आ, ये जो चीज़ बिगड़ रही है ये एटलीस्ट सही हो जाए, एटलीस्ट इतना तो हो जाए कि आ, <clears throat> सब चीज़ें ट्रैक पे हो जाएं। कोई भी मंत्र जो आपको अच्छा लगता हो। आपके लिए यहाँ अदर मैसेजेस में ये आ रहा है कि आपको फोकस्ड होना बहुत ज़रूरी है। अपने life में फोकस्ड रहिए, अपने रिलेशनशिप में फोकस रहिए। थोड़ा सा आपके ऊपर बर्डन पड़ रहा है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का, शादीशुदा ज़िंदगी में आपके बर्डन है, लेकिन आपकी जो will power है वो अच्छी दिख रही है। Will power आपकी अच्छी बनी रहेगी तो चीज़ें आप बेटर तरीके से मेंटेन कर पाएंगे रिलेशनशिप में। कुछ क्रिएटिव करिए अपने life में। कई बार ऐसा होता है कि हम इतने ज़्यादा जो है इन्वॉल्व हो जाते हैं नेगेटिव चीज़ में कि हम भूल जाते हैं कि हमें क्या करना है। तो ये ये एक life में एक बहुत बड़ा चेंज लाएगा कि आप कुछ क्रिएटिव काम करें, कुछ भी जो आपको अच्छा लगता हो, कोई टैलेंट होगा आपके अंदर, कोई यूनिवर्स ने कुछ दिया होगा आपको, कोई टैलेंट, कुछ भी जैसे लिखने का काम, जैसे कुछ आ, कुछ भी जो भी आपको अच्छा लगता है, जैसे म्यूज़िक का म्यूज़िक का आपका या आर्टिस्ट का कोई काम है आपका, या कुछ भी जो आपको अच्छा लगता हो, राइटिंग पोएम्स लाइक this, मतलब मुझे नहीं मालूम क्या टैलेंट है आपके अंदर, लेकिन कोई टैलेंट है, कुछ क्रिएटिव आप करने की इच्छा भी रखते हैं, इससे आपके life में चेंज आएगा। ये जब आप करेंगे तो आपके रिलेशनशिप में भी यहाँ दिखता है कि बेहतर हुआ। कई बार लोगों को इस लगता है कि आ, हम क्रिएटिव काम क्यों करें, उससे रिलेशनशिप में क्या होगा। देखिए मैं बताती हूँ, जब भी आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आती है, बहुत ज़्यादा जब आप जो है बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो जाते हैं, एकदम बिल्कुल पीछे पड़ जाना, किसी चीज़ के पीछे मत पड़िए, उससे नेगेटिविटी आ जाती है। जैसे मान लीजिए आपने बहुत सारा खाना खा लिया एक ही समय पे, तो क्या होगा, आपको बदहज़मी हो जाएगी ना, पेट खराब हो जाएगा। अपने रिलेशनशिप में थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, फ्री छोड़िए कुछ देर के लिए, अगले जने को फ्री छोड़िए और अपने आप को ही माइंड को फ्री रख दीजिए। बहुत ज़्यादा चिंता मत करिए, बहुत ज़्यादा वरी मत करिए, कोई जना कुछ कह रहा है, इंसल्ट कर रहा है, छोड़ दीजिए वहीं पर ही, क्योंकि वो उसका कर्मा है, आपका नहीं है। तो आप अपने कर्म क्यों ख़राब करें? आप अपने पे ध्यान दीजिए, क्रिएटिव कुछ काम करिए, इससे life में चेंजेस आएंगे। आपका life पार्टनर जब आपको देखेगा कि आप बिजी हैं और कुछ क्रिएटिव कर रहे हैं तो उसकी भी सोच बदलेगी। बस यही पर रिलेशनशिप आपका बेहतर हो जाएगा। और आपका यहाँ मैं नेक्स्ट में आखिरी में देख लेती हूँ कि क्या इसमें और क्या मैसेज आ रहा है। एट present क्या करना चाहिए। सिचुएशन तो मुझे दिख रही है कि थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन कोई बात नहीं है, ठीक हो जाएगा। आप अगर इस इन सब चीज़ों को करते हैं तो। जो मैसेज आ रहा है, अगर आप शिव जी के भागते हैं, शिव मंडे को अगर व्रत रख सकते हैं या शिव जी को व्रत ना रखिए तो एटलीस्ट जल डाल दीजिए, जल अर्पित कर दीजिए उनको। और मंडे मंडे अगर आप ऐसा करते हैं, या प्रदोष व्रत अगर रखना चाहें तो प्रदोष व्रत आप देखिएगा पंचांग में महीने में दो बार आता है, ठीक है। तो आप अपने लिए ये चीज़ करिए, शिव शंभो को भजिए, उनको मानिए, उनकी पूजा करिए, और ये आपके शुक्र प्लैनेट को भी कहीं ना कहीं अच्छा करेगा। शुक्र बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वीनस प्लैनेट जो है वो कहीं ना कहीं इसको अच्छा करेगा। शिव शक्ति की पूजा करिए, ठीक है। इनकी, इनको जो है मंत्र जाप कर सकते हैं आप, कुछ भी कर सकते हैं, मतलब कुछ आप मंत्र जाप करिए, चाहे आप जल अर्पित करिए, रोज़ करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, मंडे मंडे लेकिन करना है। प्रदोष व्रत पे भी कर लीजिएगा। ये उपाय के तौर पे यहाँ मैसेज आ रहा है। आपको यहाँ मैसेज है कि जब आप ऐसा करेंगे तो आप अपने life पार्टनर के साथ life को एंजॉय करेंगे। जैसे होता है ना कि ब्लेसिंग्स होना, आपको ब्लेसिंग्स भी मिल रही हैं, कहीं ना कहीं बाय डिफ़ॉल्ट आपको ब्लेसिंग्स ऊपर वाले से मिलने लगेंगी। और जब ब्लेसिंग्स मिलती हैं तो हम सब जानते हैं कि चीज़ें life में बेहतर होने लगती हैं। तो I think the message is very clear कि आपको क्या करना है इस केस में, ठीक है। Now I will start from bracelet number two. Let's start with bracelet number two. जिस लोगों ने, जिन लोगों ने Bracelet two यानी कि गार्नेट को चूज़ किया, let's see कि आपके में क्या मैसेज आ रहा है और डिवाइन एनर्जीज क्या मैसेज करना चाह रहे हैं आपके marriage life में। kaisi hai marriage life आपकी, एट present क्या सिचुएशन है, प्लीज़ मुझे बताएं। जिन लोगों ने Bracelet नंबर 2 को चूज़ किया है, गार्नेट को चूज़ किया है।
इस वक्त आपने अगर किसी को थैंक यू नहीं बोला है तो वो बोल दीजिए, उसकी गुड वाइब्स आपको लगेंगी। ये आपका life पार्टनर हो सकता है या कोई और जो भी आपको व्यक्ति जो आपको हेल्प सपोर्ट करता हो, जिससे आपको प्यार हो, और उस व्यक्ति को लेकर आपसे बहुत लगाव है। शादीशुदा ज़िंदगी में काफ़ी स्ट्रगल चल रहा है इसी वजह से, क्योंकि आपने किसी को अपना दिखाया ही नहीं, अपना, अपनी फीलिंग नहीं दिखाई किसी को, किसी को अपने, अपनी गुड वाइब्स किसी को ट्रांसफ़र नहीं करी है। देखिए, जब तक आप, आप अपनी गुड वाइब्स ट्रांसफ़र नहीं करेंगे किसी को तो यूनिवर्स हेल्प नहीं कर पाएगी ना। तो इसीलिए ज़रूरी है, कोई ना हो, आपको नहीं पता चल पा रहा किसने, जितने लोग थे उन लोगों ने हेल्प करी या life पार्टनर ने करी, तो आप अगर उनके पास नहीं जा पा रहे हैं तो आप यूनिवर्स की तरफ जो है ऊपर आसमान पे जा कर के रात के समय कभी भी जब भी आपको मौका लगे सवेरे उठ करके यूनिवर्स को थैंक यू कहिए और कहिए कि whatever you have given भी, जो कुछ भी आपने ईश्वर आपने मुझे दिया है उसके लिए मैं थैंक्स आपको करता या करती हूँ। ऐसा करिए, ये बहुत अच्छा उपाय है। और हो पोनो पोनो प्रेयर अगर आप बोलते हैं तो बहुत अच्छा होगा कि हो पोनो पोनो प्रेयर तो बहुत ही गुड रिजल्ट्स देती है, तो वो भी आप कर सकते हैं। आप देखिएगा आपके life में चेंजेस आएंगे और चीज़ें बेहतर होंगी। ये जो स्ट्रगल चल रहा है ना life में, ये थोड़ा सा एटलीस्ट कम हो जाएगा। और आपको ग्राउंडिंग की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कहीं ना कहीं आप मैं फ़ील कर पा रही हूँ कि आप ना ज़मीन से जुड़ नहीं पा रहे हैं। कभी लगता है आपको कि कन्फ्यूजन्स बहुत रहते हैं माइंड में, कभी आपको लगता है कि ये भी कर लो वो भी कर लो, आ, बहुत ज़्यादा मतलब आ, पता नहीं रिलेशनशिप ठीक चल रहा है कि नहीं, मैं विश्वास करूँगा कि ना करूँ, नौकरी मेरी पता नहीं कैसी, आ, ये ठीक है नौकरी या दूसरी नौकरी पकड़ लूँ, ये सब चीज़ें कन्फ्यूजन्स क्रिएट करती हैं। ग्राउंडिंग नहीं है, आपका जो मूलाधार चक्र है वो भी गड़बड़ है, तो अनस्टेबिलिटी वहीं से आती है। मूलाधार चक्र जो रेड कलर का होता है वो वहाँ से बहुत ज़्यादा अनस्टेबिलिटी आती है। रिलेशनशिप भी ठीक नहीं होता, लोग जो है वो बेइज्जत बहुत करते हैं, ब्लेम बहुत लगाते रहते हैं, फाइनेंशियली भी स्टेबिलिटी नहीं रहती, life में स्टेबिलिटी कहीं पे भी नहीं रह पाती। क्यों? क्योंकि ग्राउंडिंग नहीं है। आप एक काम करिए, आप ज़मीन पे पलथी मार के आराम से बैठिए, मेडिटेशन करिए और ओम मंत्र का जाप करिए, ठीक है। ओम मंत्र वैसे तो क्राउन चक्रा का मंत्र है, ठीक है, लेकिन क्राउन चक्रा अगर हील्ड होगा तो बाकी चक्र भी धीमे धीमे चक्र, जितने भी चक्र हैं वो धीमे धीमे करके हील होते हैं। ऐसा आपको लगातार करना है। अगर आप सवेरे उठ करके शांति से बैठ के करना चाहें, ब्रह्म काल में कर, करते हैं तो बेस्ट है, नहीं तो आप शाम को जब जब धूरी शाम हो जाती है तब आप कर सकते हैं। और शांति में बैठ के करना है और नीचे ही बैठिएगा, बिस्तर पे नहीं, नीचे आसन लगा के बैठिएगा, इससे आपकी ग्राउंडिंग होगी। दूसरी चीज़ है, मिट्टी के बर्तन का प्रयोग करना शुरू कर दीजिए, उसमें पानी पीजिए, ठीक है, पानी स्टोर करके रख लीजिए।
मिट्टी के बर्तन में भले ही आप उसको गर्म करके पी लीजिए, क्योंकि सर्दियाँ हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन एटलीस्ट वो मिट्टी का बर्तन का जो अफेक्ट आएगा उससे भी जो है वो ग्राउंडिंग होगी। पेड़ों के पास बैठिए, पेड़ों के जड़ के पास बैठिए, अगर वहाँ पे आप बैठ के मेडिटेशन करते हैं तो भी ये बेस्ट है और ये इससे आपकी ग्राउंडिंग अच्छी होगी। इससे आपके एंसेस्टर्स से, आपके जो पूर्वज हैं उनसे आपको बहुत मदद मिलेगी, उनका, उनकी ब्लेसिंग्स मिलेंगी। बाकी मैं इसमें देख लेती हूँ और कि क्या मैसेज आ रहा है आप लोगों के लिए marriage life में। ये तो उपाय के तौर पे Angels कह रहे हैं कि स्ट्रगल चल रहा है, लेकिन <clears throat> ऐसा लगता है जैसे कि सब कुछ सूखा सूखा है, मज़ा नहीं आ रहा life में। एक ये भी फीलिंग इसमें दिख रही है मुझे। Let's see और क्या मैसेज है आप लोगों के लिए। आपकी जो marriage life है, सब कुछ ठीक ठाक अभी तक आपके life में था। एक समय था जब एक बहुत अच्छा समय था। आ, आप चाहते हैं कि वापस वो सब चीज़ें आ जाएं। जब आप प्लानिंग बनाते थे अपने शादीशुदा ज़िंदगी के लिए कि ऐसे शादी करेंगे या शादी के बाद ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड आपका दिखता है कि आपका नेचर बहुत एक्सपीरियंस्ड है, आ, बहुत मतलब आ, आप काफ़ी प्रोफेशनली भी अच्छे इसमें दिख रहे हैं कि प्रोफेशनली आपका कोई फील्ड है जो कि इसमें आप बहुत माहिर हैं। और Angels मैसेज कर रहे हैं कि सबसे पहले तो आप इसको प्रोटेक्ट करिए, अपनी पर्सनल चीज़ों को, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स को, जो डिग्री है आपकी या कोई डॉक्यूमेंट है इंपॉर्टेंट, उसको सबसे पहले जो है सिक्योर करिए। किसी के साथ शेयर मत करिए, किसी के पे बहुत भरोसा मत करिए। अपने पर्सनल life के जो डिसीशंस हैं उनको भी प्रोटेक्ट करके चलिए, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज आ रहा है। बाकी हार्ड वर्क का मैसेज आ रहा है, थोड़ा यहाँ पे आपके रिलेशनशिप में दिखता है। यहाँ तक कि आपके जो बीच में जो बातें हो रही है ना, पति पत्नी के बीच में, आपके लवर्स के बीच में, वो भी मत शेयर करिए, उसको भी प्रोटेक्ट करके चलिए। अपने रिश्ते को अगर प्रोटेक्ट करना है तो ज़रूरी है कि प्लानिंग और स्ट्रेटजीज बनाएं जैसे पहले करते थे। इस वक्त ज़रूरत है इसी चीज़ की। आपकी marriage life में आप मेहनती बहुत हैं, बहुत मेहनत करते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाने की पूरी कोशिश करते हैं, मेहनत बहुत कर रहे हैं आप, और कहीं ना कहीं चाह रहे हैं कि मैं जीत जाऊं, किसी तरीके से दिल जीत जाऊं अगले जने का। और यहाँ पे Angels मैसेज कर रहे हैं कि स्पिरिचुअल होइए। स्पिरिचुअलिटी एक्चुअली क्या है ना कि आप कर नहीं पा रहे हैं, लेकिन यहाँ करना पड़ेगा आपको, स्पिरिचुअल होना पड़ेगा आपको। आपको ऐसा फील होता है कि बस छोड़ दो, बस प्रेयर वेयर नहीं करनी है, हो गया, आपको बर्डन फील होता है। ऐसे होता है ना कि कई लोग को कहो कि पूजा पाठ करो या प्रेयर करो तो उनको उनको लगता है कि ये बहुत बर्डन हो रहा है मेरे ऊपर, मैं मैं ये भी करूँ वो भी करूँ, तो वो कुछ ही नहीं कर पाते। तो <laughs> इसलिए ज़रूरी है कि आप कोई चैंटिंग करें, किसी इष्ट देव को, गॉड या गॉडेस को पूरी इज्जत दें, यूनिवर्स को पूरी इज्जत दें और उनसे प्रेयर करें। एटलीस्ट छोटी सी प्रेयर करनी है आपको, कोई भी प्रेयर कर लीजिए जो भी हो रोज़, लेकिन प्रार्थना ज़रूर करनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। उपासना और प्रार्थना, कुछ भी आपको अच्छा लगता हो वो करिए, ये ज़रूरी है life में। और आपकी marriage life में इससे जो आपके बर्डन पड़ रहा है ना कि आपको ये बर्डन एटलीस्ट ख़त्म हो जाएगा। आप बस एक बार ये चीज़ कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे ये मैसेज आ रहा है। और जो चिंताएँ घूमती रहती है ना रिलेशनशिप को लेकर के, फालतू की वरीज, बहुत ज़्यादा सोचना, चिंता करना, ये सब चीज़ें जो हैं वो, ये सब चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा आपको अफेक्ट कर रही हैं आपके marriage life पे। मैं आपको बता दूँ, चिंताएँ बहुत करते हैं आप, बहुत बहुत सोचते हैं तरह तरह की, ये तो नहीं हो जाएगा, वो तो नहीं हो जाएगा, लोग क्या कहेंगे, ये ऐसा तो नहीं होगा तो ऐसे वैसे, ये सब बहुत ज़्यादा चलता है आपके दिमाग में। नेक्स्ट देखते हैं कि क्या है आपके marriage life में। एक हंगर दिखा रहा है आपके अंदर। आप, अगर मैं आपकी बात करूं तो आपको ज़रूरी है, यहाँ मैसेज आ रहा है कि इस वक्त आप अपने रिलेशनशिप में जो आपकी जो भूख है ना, किसी चीज़ को पाने की बहुत भूख है आपके अंदर, तो या तो आप बहुत प्यार चाहते हैं या फिर आप किसी चीज़ पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं कि मुझे यही चाहिए, मुझे प्रोफेशनली अपने ऐसे होता है ना वर्क प्लेस पे कई लोग बहुत अच्छे से काम करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा लगता है कि नहीं ये चीज़ मुझे मिल जाए, जिस फील्ड के लिए मैं बना या बनी हूँ उस उस फील्ड में मैं सक्सेस पा लूँ। ये एक हंगर दिख रही है आपके अंदर और अच्छा है, ये एक अच्छी चीज़ है, लेकिन हंगर अपनी पॉजिटिव रखिएगा। मैं आपको ये रिक्वेस्ट करूँगी कि अपनी हंगर को पॉजिटिव वे में ही रखिएगा, क्योंकि एक भूख दिखती है आपके अंदर, आपको चाहिए चाहिए चाहे जो हो जाए। और ट्रस्ट रखिए अपने life पार्टनर पे, अपना जो आपका लव मेट सोलमेट कोई भी है रिलेशनशिप में, उस पर बिल्कुल भरोसा रखिए। भरोसा रखेंगे तो, और भरोसा आप जता के रखिए, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हों थोड़ी बहुत पूरी पूरी करते रहिए जितना आपसे हो सकता है। ये ट्रस्ट बना के रखिए, आपस में विश्वास बना के रखेंगे तो अच्छा रहेगा। और जितनी भी नेगेटिविटी है कि नेगेटिव सोचना कि नहीं मैं ऐसे विश्वास नहीं करूँगा और ये सब कुछ नहीं हो पाएगा मुझसे, प्लीज़ ये नेगेटिविटी को इस वक्त निकाल दें। या किसी और के बारे में आप सोच रहे हैं ना कि कई बार ऐसा होता है कि रिलेशनशिप तो ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन आप किसी और व्यक्ति की निंदा करने लगते हैं या उसके बारे में सोचने लगते हैं, तो वो वाइब्स जो है ना, नेगेटिव वाइब्स, वो आपके रिलेशनशिप में अफेक्ट करने लगती हैं। तो ज़रूरी है कि आप उन सभी चीज़ों को निकाल के बाहर फेंक दीजिए। बिल्कुल नेगेटिव रहना ही नहीं है, गंदी चीज़ें, गंदी सोच, ये सब कुछ नहीं आपके माइंड में होना ही नहीं चाहिए। Just release yourself from this this negative things. अपने आप को फ्री छोड़िए, थोड़ा सा इन सब चीज़ों के बारे में मत सोचिए, अच्छा सोचिए, ट्रस्ट करिए अपने लव मेट पे, ठीक है। ये सब चीज़ें इसमें आ रही हैं। मैं और देख लेती हूँ लास्ट में कि क्या आपको करना चाहिए अपने marriage life में, क्योंकि marriage life तो आपकी ऑलमोस्ट अगर मैं कहूँ तो बैलेंस्ड है, बहुत ख़राब भी नहीं कहेंगे, लेकिन बहुत ख़राब ख़राब सिचुएशन नहीं है, लेकिन एटलीस्ट इतनी है कि थोड़ा सा स्ट्रगल है, जैसे कि मैंने बताया ना, आप मेहनती बहुत हैं, मेहनत कर रहे हैं लेकिन रिजल्ट नहीं मिल रहा, कोई बात नहीं, एक समय के बाद मिल जाएगा। और नेक्स्ट इसमें है किसी देवी की पूजा अगर आप कर सकते हैं तो बिल्कुल करिए। किसी आ, किसी गॉडेस की, जैसे लक्ष्मी जी की या दुर्गा जी की, एटलीस्ट उनका कोई मंत्र ले लीजिए, या शुक्रवार को जाकर के आप एक काम करिए, आप आ, अपनी अगर मंदिर में लक्ष्मी देवी हैं तो वहाँ अपने देवी को गुलाब का फूल या गुड़हल का फूल, हिबिस्कस का जो लाल रंग का फूल होता है, वो चढ़ाना शुरू कर दीजिए। ये बेस्ट उपाय है। नहीं तो मंदिर में भी जा सकते हैं, ठीक है। किसी गॉडेस को पूजना, कोई भी गॉडेस जो आपको अच्छा लगता हो कि हाँ ये गॉडेस मुझे हेल्प करेंगी, उनको पूजिए, ठीक है। और आपको इस वक्त मंदिर के घं जो घंटियाँ होती हैं उनकी आवाज़ सुनना बहुत अच्छा होगा। ये जो तिब्बतन जो सिंगिंग बाउल होता है, इसकी आवाज़ भी, ओम की आवाज़ को सुनना आपके सातों चक्रों को अच्छा करेगा, हील करेगा। ऐसा करिएगा आप। मंदिर के घंटियाँ जो होती हैं वो वो भी हमारे लिए चक्रा पे कहीं ना कहीं काम करती हैं। आप वहाँ नहीं जा पा रहे हैं तो Tibetan singing bowl is best, वो भी आप, या ओम की चैंटिंग आप चला दीजिए सवेरे के टाइम, जब सवेरे उठते हैं तो भी उस ओम की आवाज़ से भी वो आपकी जो हीलिंग होती रहेगी। एटलीस्ट ट्वेंटी वन डेज़ तक ये करिए, ठीक है। और हर शुक्रवार को देवी माँ की पूजा अर्चना करिए, ठीक है। पूजा अर्चना नहीं कर पा रहे हैं तो एटलीस्ट उनके लिए उनके नाम का फूल जाके चढ़ाई आइए। ऐसा करिए, आपकी life आपकी बदलेगी, इससे धन संपत्ति भी आएगी, रिलेशनशिप भी अच्छा होगा। क्योंकि शुक्र की स्थिति अगर मैं बता दूं कि यहाँ पे आपकी वीनस प्लैनेट आपकी डिपेंडेंट है देवी माँ पे, तो इसीलिए वीनस को अगर अच्छा करना है तो देवी माँ की आराधना करना ज़रूरी है। और इनिशियल स्टेप आपको ही उठाना पड़ेगा, कोई आपके लिए मदद के लिए इस वक्त नहीं आएगा। सबसे पहले आपको ही अपना स्टेप उठाना है कि नहीं, ठानना है कि नहीं मैं करूँगा या करूँगी अपने रिलेशनशिप को अच्छा करने के लिए, मुझे पहले जाना है, तब अगला जना हेल्प करने के लिए आएगा। तो ये चीज़ करिए, ठीक है। And very all the best to all my viewers, ठीक है। अब मैं इस, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप ये करेंगे, ठीक है। Okay, then I will start from the third bracelet and goodbye to all my lovely souls who have taken this second bracelet. I welcome to the people who have selected this green jade. जिन लोगों ने ग्रीन जेड को चूज़ किया है, लेट्स सी आपके लिए क्या मैसेज है और कैसी है marriage life आप, आपकी, और आ, किस तरह के मैसेजेस हैं, क्या करें आप लोग, marriage life kaisi hai Bracelet 3 वालों की, प्लीज़ मुझे बताएं।
आप लोग की जो marriage life है, फोर कार्ड्स खुद ही गिरे हैं तो मैं कंसिडर करूँगी फाइव कार्ड्स हैं। ओके, ठीक है, ठीक है, अगर गिरे हैं तो दैट मीन्स कुछ ना कुछ मैसेज है आप लोगों के लिए। यहाँ पे मैसेज ये आ रहा है, एक तो आपकी जो जर्नी है, जो मैं देख पा रही हूँ, जो अपने आपकी marriage life की जो जर्नी है वो काफ़ी खूबसूरत है, जॉयफुल है, ब्लेसिंग्स शावर हो रही हैं आपके रिलेशनशिप में। एट present आपका रिलेशनशिप तो अच्छा दिख रहा है, मुझे तो कहीं भी कोई नेगेटिव उसमें दिखा ही नहीं कुछ, सब बहुत अच्छा है, ब्यूटीफुल चीज़ें हैं, यूनिवर्स आपको ब्यूटी प्रोवाइड कर रही है, खूबसूरत चीज़ें की तरफ आप अट्रैक्ट भी होते हैं, आपके ऊपर ब्लेसिंग्स शावर हो रही हैं, जो ईश्वर की कृपा होना ये बहुत ज़रूरी है रिश्ते में। आपका हार्ट जो है वो खुशी के मारे, जैसे होता है ना कभी कभी बहुत खुश हो जाते हैं आप अपने रिलेशनशिप में, एंजॉय करते हैं, delightful and enjoy the journey. Message कर रहे हैं Angels कि आप एंजॉय करिए, ऐसे ही एंजॉय करिए, और जहां आप जिस स्थिति में हैं उसी स्थिति में रहिए, बिल्कुल कंफ्यूज होने की ज़रूरत ही नहीं है कि माइंड कंफ्यूज कर रहे हैं, किसी ने कुछ कह दिया तो सोचने लगे लव मेट के बारे में और रिलेशनशिप के बारे में, कुछ नहीं, बिल्कुल फ्री रहिए और जहाँ जिस जगह जिस पोजीशन पे हैं आप अपने रिलेशनशिप में बिल्कुल वैसे बने रहिए। Wow, the top most card has been came out for your in your relationship, the mother goddess, again beauty का कार्ड है। आपको ब्यूटीफुल थिंग्स बहुत अच्छे लगते हैं, आपका लव मेट शायद बहुत दिल से बहुत ब्यूटीफुल है, लव मेट आपका लाइफ पार्टनर या आपके जो हस्बैंड या वाइफ है, यहाँ ये दिखता है कि आप खुद भी बहुत खूबसूरती की तरफ बहुत अट्रैक्ट होते हैं, आप खुद भी बहुत अंदर से खूबसूरत हैं, ये आपको बता दूँ। और जो मदर गॉडेस है, जो मदर नेचर का टॉप मोस्ट का कार्ड आया हुआ है, ये आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। आपका वीनस प्लैनेट बहुत अच्छा है इस वक्त, जस्ट इंजॉय योर life, मस्त रहिए, एंजॉय करिए marriage life को, आपकी marriage life बहुत अच्छी है। जिन लोगों ने थर्ड Bracelet, मैं बता दूं आप लोग शायद बहुत लकी हैं, पहले दो जो Bracelet जिन लोगों ने <laughs> चूज़ करे होंगे, लेकिन यहाँ पे बहुत अच्छा दिख रहा है। आप ऐसे हैं कि आ, किसी भी सिचुएशन में ना आपका नेचर ही नहीं है घमंड वाला, यही बस अच्छी चीज़ है। आपके अंदर है ही नहीं एटीट्यूड दिखाना या किसी को बहुत ज़्यादा डाउन करना, ये सब चीज़ें हैं नहीं, बल्कि आप तो खुद झुक जाते हैं, आप खुद सरेंडर हो जाते हैं, डिवोटी टाइप के हो जाते हैं। ये रिलेशनशिप में एक बहुत ज़रूरी अच्छी चीज़ होती है। इस वक्त मदर गॉडेस आपको प्रोटेक्ट कर रही है, पता है आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए क्यों हो रहा है ये रिश्ता अच्छा, क्यों? क्योंकि आपको मदर नेचर, मदर गॉडेस आपको प्रोटेक्शन दे रही है, हर प्रकार से आपको प्रोटेक्ट कर रही है, ब्लैक एनर्जी से, ब्लैक नेगेटिव एनर्जी से, नज़र लग जाना या कोई ब्लैक मैजिक कर दिया आपके रिलेशनशिप में तो आपको पता चल जाएगा, कर ही नहीं पाएगा। मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ पे बिल्कुल प्रोटेक्टेड है इस वक्त आप। यही मौका है, अगर कुछ आप रिलेशनशिप में अपनी बात आगे बढ़ाना चाह रहे हैं तो बिल्कुल आप, आप अपनी बात को आगे बढ़ाइए, ठीक है। कुछ भी, कोई भी डिसीजन लेना हो तो। और लास्ट में मैं देख लेती हूँ, आप लोगों का काफ़ी अच्छा आया है, marriage life तो अच्छी है आप लोग की।
नेक्स्ट इसमें जो मैसेज आ रहा है, आ, अपने life में जो आपके एंसेस्टर्स हैं उनसे थोड़े से जुड़े रहिए, ज़मीनी हकीकत से। और आ, अगर आप ऐसा करते हैं अपने life के ज़मीनी हकीकत, जो भी प्रैक्टिकली आपको जो एक्सपीरियंस हुआ हो अपने life में, तो अगर आप उससे जुड़े हुए हैं, ज़मीन से जुड़े हुए हैं, तो बहुत अच्छा है। और ये मैसेज करता है कि आपके एंसेस्टर्स आपको ब्लेस भी कर रहे हैं, तभी ये चीज़ हो रही है आपके साथ, क्योंकि पूर्वजों का आशीर्वाद तो बहुत ज़रूरी होता है बच्चों के लिए भी, आपके फैमिली में और आपके पति पत्नी के रिलेशनशिप में भी। तो पूर्वजों का आशीर्वाद होना बहुत ज़रूरी है। अपने आप को ज़ाहिर करने के लिए, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए आप कहीं ना कहीं जो है आ, ये चीज़ करिए, एक्सप्रेस करिए अपनी फीलिंग्स अपने लव मेट को। ये चीज़ में मैसेज आ रही है, उसको पता तो चले आप क्या सोचते हैं उसके बारे में। तो ये चीज़ें इसमें दिख रही है और इससे आपकी life जो है नए तरीके से मोल्ड होगी, एक नए पाथ की तरफ मोल्ड हो जाएगी, जो कि अच्छा दिखता है। आप अगर हीलर हैं तो बहुत अच्छा है, आप खुद की हीलिंग भी कर सकते हैं, आप एक अच्छे अच्छे हीलर भी हैं। अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ ये हीलर का कार्ड आपके लिए मैसेज आया है। अगर आप नहीं कर पाते हीलिंग तो किसी हीलर से हीलिंग करवा लीजिए अपने रिलेशनशिप में, क्योंकि रिलेशनशिप की हीलिंग भी होती है, पति पत्नी की भी, या प्रेमी जोड़े हैं तो उनकी भी हीलिंग की जाती है। मैं भी रेकी हीलर हूँ, मैं भी रिलेशनशिप की हीलिंग, रिलेशनशिप की हीलिंग अलग होती है कि पति पत्नी के रिश्ते अच्छे हो सकें। तो I think the message is very clear from the divine energies that what you have to do actually and how you can improve your relationship, कैसे बेहतर बनाएं। हालांकि बेहतर है। All the best for this at present situation 2023. So I think the message is very clear from the divine energies. Thank you so much. Thank you so much.